नमस्कार दोस्तों विंदिया प्लस कीचन में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे मुंबई स्पेशल स्ट्रेट फूट स्टाइल मसाला पॉँँँँँटों चलिए तो दोस्तों बनाना शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। चार से पांच हम पाओं लेंगे एक मीडियम साइज कटा हुआ प्यास, दो कटे हुए टमाटर, एक टेबल स्पून लेसुन की पेश्ट, एक मीडियम साइज कटा हुआ कैपसिकम, अधा नेम्बू, एक बारी कटी हुई हरी मिर्च, कटा हुआ हरा धनिया, वन एंड हाफ टी स्पून काश्मिरी लाल मिर्च पावडर, अधा टी स्पून साबूल जीरा, एक टेबल स्पून पाओं बजी मसाला, नमक स्वाधनु साब, एक टेबल स्पून ओयल और एक क्यूब बटर, सबसे हो जब पहले हम पाओं को काट लेंगे, सारे पाओं को हमने कट कर लिया हैं इसे हम इस तरहीं के से छोटे पीस में काट लेंगे, अभी हम इसका मसाला रेडी करेंगे, इसके लिए हम एक कड़ाएको गरम होने की लिए रखेंगे, अभी हम इसमें बटर डालेंगे, साधी साथ हम इसमें एक टिबल स्पून ओयल डालेंगे, इससे हमारा बटर जलेगा नहीं, बटर को हम मैल्ट होने देंगे, बटर हमारा मैल्ट हो गया है, अभी हम इसमें साबू जीरा डालेंगे, जीरे को हम चटकने देंगे, जीरा हमारा चटक गया है, अभी हम इसमें लेसून की पेश डालेंगे, इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से, इसे हम आधा मिनिट सौते कर लेंगे, साथ ही साथ हम इसमें कटाहूर प्यास डालेंगे, इसे हम लाइट पिंक होने तक प्राई कर लेंगे, प्यास हमारी साथ हो गई है, अभी हम इसमें हरी मिर्श डालेंगे, अभी हम इसमें नमक डालेंगे, अभी हम इसमें काश्मी लाल मिर्श पाउडर डालेंगे, इसे मिला लेंगे अच्छे से, अब एम इसमें एक टेबल स्पून पानी डालेंगे जिससे की मिर्च हमारी जरे नहीं लार मिर्च को हमने अच्छे से बून लिया है अब एम इसमें कटा हुआ टमाटर डालेंगे मिला लेंगे इससे अच्छे से एक टेबल स्पून पानी और डालेंगे मिक्स कर लेंगे अच्छे से टमाटर गलने तक हम इसे ढग कर पकाएंगे टमाटर हमारे अच्छे से गल गया है इसे हम थोड़ा सा मैश कर लेंगे इसे हम ने अच्छे से मैश कर लिया है अब इसमें पाओ भाजी मसाला डालेंगे आख इसे हम अधा मिनित भूनेंगे आदा मिनित हमने इसे अच्छे से भून लिया हैं अब इसमें केप्सीकम डालेंगे केप्सीकम को हम बहुत ज्यादा नहीं पकाएंगे इसे हम थोड़ा सा क्रंची रखेंगे केपसिकम डालने के बाद आदे मिनिट से ज्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे यह रेडी है अभी हम इसमें कटा हूँ आप पाउंड डालेंगे सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल बिंद्या प्लस की चैन को और नौटिफेकेशन बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिसे के मेरी लेटेस्ट रेसिपी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाला पाउं में अच्छे से कोठ होना चाहिए अब हम इसमें नीबू डालेंगे साथ ही साथ हम इसमें कटा हुआ धनिया डालेंगे अभी हम इसे तुरंत ही सर्व करेंगे तो दोस्तो रडी है अमरा स्पाइसी मसाला पाउं अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमारी रेसिपी को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले चलिए तो दोस्तों मिलते हैं फिर नहीं एक रेसिपी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद अगर आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो लेफ्ट में क्लिक कीजिए फीचर वीडियो को देखने के लिए राइट में क्लिक कीजिए अगर आपने हमारी चैनल का ट्रेलर नहीं देखा है तो टप सेंटर में क्लिक कीजिए तेंक्स वर वाच्चिं!